उनके मुँसे इस तरह की बाते आपने पहली बार सुनिये क्या आप क्यों बिचलिट परिशांद नहीं आपने हम तो एक ही चीज जानना चाहते हैं कि पहली बार सुनिया आप जो आदतन इस तरह के बोलने में विश्वास रखते हैं उनके बारे में हमसे अधिक आप लोग सम विपक्षी लोग सवाल उठा रहे यह connection नहीं देख रहे हैं यह connection आपको नहीं दिख रहा है कि वो बोल रहे हैं तो उनके दली अगठ बंदन के लोगों को कोई परेशानी नहीं बोलते हैं परेशान विपक्षी लोग यहां हो जाते हैं सुदाकर सिंग का एक बयान सामने आता है जिसमें वह साफस्वतार पर यह कहते हैं कि नक्सली है वह गाउं में और पहाड़ पर नहीं है बलकि सरकार के बैठे जो लोग है वहीं है उसके बाद से वह एक कलेक्टर या फिर जिला अधिकारी होते हैं उनको जुत्तों का माला प सुनवाते हैं कि वह तो पार्टी में बैट के हम लोग फैद्ला करें की तरीक तक क्या कहा था तक शीप तेरिंग हो जाएगा यह किसने का बात दोनों एक मिनिट में बात से पलटी आपने पहला लाइन कहा कि आपने कहा थे और हम दूसरे बात कहा था हम जब पूछा कौन कहा था आप कि आ रहे हैं न क्या आपने यह कहा है कि सीट सेरिंग सौ समय हो जाएगा समय से हो जाएगा उनके मुह से इस तरह की बातें आपने पहली बार सुनिये क्या आप क्यों बिचलित परिशान नहीं आपने हम तो एक ही चीज जानना चाहते हैं कि पहली बार सुनिये आप जो आदतन इस तरह के बोलने में विश्वास रखते हैं उनके बारे में हम से अधिक आप लोग समझें सब्सक्राइब करें तो वही तो कह रहे हैं कि भाई सुधाकर जी बोल रहे हैं अभिपक्षी लोग सवाल उठा रहे हैं यह देख रहे हैं यह यह कनेक्षन आपको नहीं दिख रहा है कि वह बोल रहे हैं तो उनके दली अगठ बंदन के लोगों को कोई परेशानी ने बोलते वह हैं परेशान भी बच्छी लोग यहां हो जाते हैं अब यह जड़ाव समझें अब आपको जुडाव हम बता रहे हैं तो हमसे पूछ कर आप गोंके वहीं हैं सबसें बड़ी बात है कि अगर आप लोग उनकी बातों को इस प्रजातांत्रिक व्रवस्था में उचित नहीं मानते हैं आप लोग तो खिर्पया इन बातों को बहस का मुद्दा न बनाएए इससे आपके ये करने से ऐसी बातों को बढ़ावा बिता है टो बातों कुला इससे आपके ये गया इससे आता है